Generalawareness में एक पार्ट who is who, जो जानी मानी हस्तियां हैं उनके नाम पूछे जाते हैं। नॉर्मली वो फॉर एग्जांपल अगर B.Ed entrance test है तो Education है तो Education से रिलेटेड ज़्यादा पूछे जाते हैं, लेकिन नॉर्मल बाकी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब ये तो बड़ा इजी है कि हम लर्न कर लेंगे किसी बुक से जहां आपको मेमोराइज करना पड़ेगा, लेकिन नहीं, ये यहाँ पर मैं ये ऐसे बताऊंगा कि उसको ईजीली अपने माइंड में कैसे रखना है, क्योंकि who is who जहाँ करंट नॉलेज है आपको बहुत थोड़े टाइम के लिए एग्जाम तक ज़्यादा ज़रूरत है ना, उसके बाद इसको बोझ को रखना नहीं पड़ता, तो वो लर्न करेंगे। उसके साथ साथ और जो क्वेश्चन होंगे ए, बनते हैं इसमें से वो करेंगे। ए, ये फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, who is the current chairman, उसकी जगह पर डायरेक्टर शब्द भी कर, कई बार यूज कर लिया जाता है, तो ये आपने ध्यान रखना है, डरना नहीं है। फर्स्ट है कि who is the current chairperson director of National Council for Teacher Education. देखिए दो क्वेश्चन कैसे बनते हैं। ये दूसरा क्वेश्चन एन सी टी ई की फुल फॉर्म आपसे पूछी जा सकती है कि वो क्या है। एन सी टी ई की full form National Council for Teacher Education तो याद है, लेकिन या ये कंफ्यूजन डाल देते हैं कई बार, ऑफ टीचर Education डाल देते हैं और फॉर, आपने फॉर को याद रखना है, this is right answer कि National Council for Teacher Education, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बॉडी है टीचर Education के लिए। अब इसमें राइट आंसर उसके जो डायरेक्टर हैं वो राइट आंसर क्या है, ए, ए, यो प्रोफेसर योगेश सिंह। अभी इन दिनों में याद रखने के लिए, क्योंकि अगली बार वीडियो देखोगे तो ये बदल जाएंगे, तो ये करंट के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैंने कैसे याद रखा कि एन सी टी ई, ये वाई वाई को ऑड को उठा लिया कि वाई इसमें है, अगर वाई आगे चल के कोई नाम आएगा तो उसको और किसी के साथ जोड़ लेंगे। अच्छा, मैंने लिख लिया आ, आ, भाई मैं एन सी टी ई गया था, भाई एन सी टी एन सी टी ई भाई, जहां ऐसे ही कह दिया कि एन सी टी मेरा भाई है, ठीक। तो भाई से वाई याद आ गया और वाई से आपको ऑप्शन जो ढूंढने में आसानी रहेगी कि योगेश जी एक बार अगर लर्न किया है, एक बार अगर लिखा हुआ है तो याद रहेगा कि प्रोफेसर योगेश जी एन सी टी भाई हैं, एन सी टी के चेयरपर्सन हैं। दूसरा क्वेश्चन है, who is the current chairperson of National Council for Teacher Education and Research and Training. देखिए दो बातें कि हमने पहला काम ऐसे करने के लिए लर्न के क्या आइडेंटिफाई क्या करना है, इसमें से मैंने क्या निकाला, फॉर एग्जांपल मुझे पता है कि आ, अगर बुक में मैंने पढ़ा है कि right answer professor Dinesh Prasad Saklani हैं, तो अब मैंने National Council of Educational Research and Training में से कोई शब्द उठाना है, वो शब्द उठाऊंगा जो बाकी एजुकेशनल बॉडी से जहां जो जो और इंस्टीट्यूशन है उनसे कम रिलेटेड है या नहीं रिलेटेड। तो ये मैंने रिसर्च निकाला है, रिसर्च निकाल के मैंने यहाँ लिखा बड़ा करके आर आर और ऐसे सर्कल कर लिया कि आर का ये जो है डी बनता है, और डी से दिनेश जी, दिनेश जी प्रसाद दे रहे हैं मुझे सकलानी साहब। कोई भी एक एलिमेंट आप एसोसिएट कर लीजिए, आपको याद रह गया। अब N C E R T आया, मैंने ऐसे लिखा और ये डी बन गया, दिनेश डी से हैं, कम से कम इतना याद रहेगा डी से हैं वो, तो आपको राइट आंसर इजीली मिल जाएगा। नेक्स्ट uh, है third, who is the current chairperson of, Hindi में भी साथ साथ लेके चलेंगे, यू जी सी, बहुत इंपॉर्टेंट, नॉर्मली पूछे जाते हैं ये क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा नॉर्मली पूछे जाते हैं, इसलिए चुन के सिलेक्टेड लेके आया हूं। यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, अब राइट आंसर क्या है इसमें के मम्मी डाला जगदीश कुमार। मुझे मम्मी डाला में फंसना नहीं है, जगदीश मेरे लिए बहुत इजी है, कुमार कॉमन शब्द है, इसको मैं कट कर दूंगा, नहीं मुझे याद रखना, और ये वाले इनमें से याद रखना है जगदीश। और यहाँ से मैंने पिछली बॉडीज और अगली बॉडीज का अगर मुझे पता है तो मैंने देखा कि यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन मैंने जी निकाल लिया, मैंने देखा जी की आवाज़ जे से मिलती है, जगदीश जी ग्रांट दे दीजिए, ऐसे भी जोड़ सकते हैं। सो, मैं वर्ड की एक वो निकाल के, एलिमेंट निकाल के उसको अपने राइट आंसर के एलिमेंट से जोड़ लेता हूं। यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, ग्रांट से जी आई, जी से जे था कोई, है ना, हाँ, तो आ गया। रिसर्च से डी निकला, आर था और डी था कोई, है ना, दिनेश जी आ गए। Who is the current chairperson of Punjab School Education Board? B Ed entrance test में मोस्टली कॉमनली <laughs> पूछा जाता है, uh, तो इनका आंसर ये है ए सतबीर बेदी जी। अब आप क्या कर रहे हो कि पंजाब स्कूल Education बोर्ड एक ऐसे भी है, पंजाब स्कूल Education के भी चार अक्षर हैं और बेदी साहब के चार अक्षर हैं, ऐसे मैंने ऐसे इसको ऐसे सेट कर लिया। दूसरा पंजाब स्कूल Education बोर्ड की बी उठा ली वो और बेदी से जोड़ ली, बेदी साहब बोर्ड में बैठे हैं, बेदी साहब पंजाब बोर्ड में बैठे हैं, <laughs> ऐसे भी जोड़ सकते हैं। आपको जो याद इजीली रहता है वो आपने उठाना है। फिफ्थ क्वेश्चन है यहाँ पर, ये रहा फिफ्थ क्वेश्चन GeneralaWareness का। Who is the current chairperson of Central Board of Secondary Education? यहाँ बोर्ड वहां लास्ट में आता है, ये है याद रखना। तो यहाँ पर मैं बोर्ड को नहीं उठाऊंगा, सी बी एस ई में बोर्ड को नहीं उठाऊंगा। सबसे पहले राइट आंसर को देख लूं कौन सा राइट आंसर आ रहा है। ये राइट राइट आंसर देखिए डॉक्टर मनोज आहूजा जी पहले थे, लेकिन अभी श्रीमती निधि छिब्बर जी हैं। राइट आंसर इसको कर लिया मैंने। तो मैंने क्या किया कि सी बी एस ई, सी का इस सी बी एस ई का सी उठाया और सी के सी से मिला के देख लिया, अभी मिल रहा है छिब्बर जी, छिब्बर जी जो सी बी एस ई में बैठे हैं। दूसरा सेंट्रल बोर्ड भी है, सेंट्रल सॉरी वो ही वही उसका सी है, तो सेंट्रल से भी यहाँ से जोड़ सकते हैं इसको, वो सेम बात ही है। नेक्स्ट है हमारे पास who is the current chairperson of All India Council for Technical Education. अब जो पीछे शब्द आए हैं, ऑल इंडिया भी आता रहा है, ऑल भी आता रहा है, ऐसे शब्द और इंस्टीट्यूट में भी आते हैं। ये टेक्निकल ये शब्द है, वहां रिसर्च डिफरेंट था, ठीक है, तो यहां पर टेक्निकल डिफरेंट है। टेक्निकल की ये याद रखनी, टेक्निकल Education, टी ई से टेक्निकल Education भी बन रहा है, ये भी याद रखना है। टीचर Education भी याद रहा है। टीचर Education के चार ही हैं, एन सी ई टी चार हैं, लेकिन इसके पांच है बन रहे, all India C T E है ना, I A I C T E. तो मैंने टेक्निकल अकेला उठाया, उसको राइट आंसर से जोड़ूंगा। वो राइट आंसर है प्रोफेसर टी जी सीताराम। सीताराम मुझको बहुत ज्यादा रामायण की याद है सीताराम को, तो रामायण का मैंने याद किया एकदम कि राम जी बाण चलाते थे, इतनी टेक्निक से चलाते थे कि सीधा निशाने पे लगता था, कितनी टेक्निक सी, टेक्निकल कितने मास्टर थे। तो ऐसे मैंने सीताराम से उस कहानी को, इवेंट को जोड़ लिया टेक्निकल से। तो सीताराम याद रहेंगे कि टी जी सीताराम ने है जो टेक्निक बहुत अच्छी, टेक्निकल थे बड़े। Who is the current chairperson of Medical Council of India? ये सातवां क्वेश्चन है यहाँ पर। uh, इसको कैसे लर्न करना है, थोड़ा चैलेंज है, इसको थोड़ा बड़ा कर लें, uh, ये करके थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं ऐसे, ये रहा, अब ठीक है। Who is the current chairperson of Medical Council of India? Council word बार बार पीछे आता रहा है, इंडिया भी आता रहा है, मैं ये बता रहा हूँ यूनिक को उठाओ, मेडिकल को उठाया मैंने, ठीक है, एम सी आई। तो राइट आंसर इसमें सुरेश चंद्रा शर्मा है। तो मेडिकल के मैंने सी से चंद्रा को जोड़ दिया। अब जो पीछे पीछे सी से सी जोड़ा था कोई, उसको दोबारा लिख लेंगे कि वो सी बी एस ई का था, छिब्बर साहब थे, और ये मेडिकल के चंद्रा साहब है, है ना। मेडि मेडिसन चंद्री मैनू खानी पैंदी है, इस तरह जोड़ सकते हो तुसी, इस तरह चंद्री है ना, चंद्रा। <laughs> मेडिकल चांद, चांद पर बैठ के मेडिकल खाएंगे, चांद चंद्रा जो याद हो गया। <laughs> तो ये नेक्स्ट है, एक बार कॉपी पर लिखोगे तो फिर लंबा लंबे समय पर के लिए नहीं भूल पाओगे। अच्छा, नीति आयोग बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछा है, हर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है जो Generalawareness में। Who is the current affair of NITI Aayog? Narendra Modi, इन्होंने पूछा है, चेयरपर्सन पूछा है, वाइस नॉर्मली पूछते होते हैं, आ, तो चेयरपर्सन हमेशा ही प्राइम मिनिस्टर होते हैं, पी एम, ओके, तो वो मोदी साहब हैं।
अब हमने फिर जोड़ना है कि नीति आ, को मोदी साहब से जोड़ना है कि मोदी साहब की नीति बहुत, जो भी आप समझते हो एक्चुअल में अच्छी समझते हो अच्छी के साथ जोड़ लो, बुरी सम, समझते हो बुरी के साथ जोड़ लो, एवरेज समझते हो एवरेज के साथ जोड़ लो। नीति, मोदी जी की नीति ऐसी है, बस ये याद रह गया कि इससे ये भी याद हो गया कि नीति आयोग का जो जो चेयरपर्सन होता है, हेड होता है, प्राइम मिनिस्टर होता है। और नीति आयोग को पहले क्या कहते थे, प्लानिंग कमीशन कहते थे। दो हज़ार पंद्रह में इसका नाम नीति आयोग रखा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये तो इजी कहा जा सकता है क्योंकि मोदी साहब से आप सभी फेमिलियर हैं। अच्छा, who is the current vice chairperson of NITI Aayog? अब कैसे रहेगा ये, फॉर एग्जांपल राइट आंसर है श्री सुमन बेरी। अब बेरी से मैंने बेर याद रखे, ओके, तो मैंने क्या कहा कि मोदी जी की नीति ऐसी है जैसे आप राम जी से जोड़ सकते हैं, अगर वो राम भगत हैं, आपको पता है कि राम भगत हैं तो आप राम जी से जोड़ सकते हैं। मोदी जी की नीति राम जैसी है जैसे उन्होंने बेर खाए थे, शबरी के बेर खाए थे, तो तीन इतनी याद रखनी है। तो नीति आयोग, मोदी और बेरी साहब, ऐसे याद हो गए। सुमन बेरी जी <laughs> श्री सुमन बेरी जी भी याद हो गए। नेक्स्ट टेंथ क्वेश्चन है, ये लंबा वीडियो नहीं बनाऊंगा, छोटे छोटे बनाऊंगा, आप बोर ना हो। Who is the current vice chairperson of, ये हो गया है टेंथ ये रहेगा, आ, ये इसमें ग्यारह नंबर है बेशक। Who is the current chairperson of Central Council for Indian Medicine? यहाँ पर ये कॉम्प्लेक्स हो गया क्योंकि पिछले के साथ इंटरवेन दखल देगा। सेंट्रल भी रहता है, काउंसिल भी रहता है, इंडियन भी रहता है, मेडिसिन, वहां मेडिकल था और यहाँ मेडिसिन है। तो आप राइट आंसर ऐसे है डॉक्टर राजशेखर गनीगर, गनीगर। तो यहाँ पर है ये जैसे लिखा है जिंजर की तरह लिखा हुआ है, तो मैं मैंने क्या लिख कर लिया, यहाँ लिखा कि जिंजर जो है बहुत अच्छी मेडिसिन है, मेडिसाइन, जिंजर बहुत अच्छी मेडिसिन है, ऐसे याद रख लिया, इतना सी इतनी सी बात है। तो ऐसे हम याद रख सकते हैं। आगे भी आपका कोई एरिया लर्न करना हो GeneralaWareness का, who is who भी आगे लेके आऊँगा, छोटे छोटे वीडियो हैं। मैं ये सिर्फ इंफॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं करूँगा, साथ में आपने क्योंकि टीचर एजुकेटर हूँ, बीस बाईस साल हो चुके हैं कि कैसे हम मेमोरी में रख सकते हैं रिटेन और कैसे निकाल सकते हैं, वो कॉग्निटिविज्म की कुछ स्ट्रेटजीज होती हैं, तो वो स्ट्रेटजी आप लर्न कीजिए। मेरे वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद इंडिपेंडेंट बनिए और खुद एसोसिएशन बनाइए और कंटेंट को आप हैरान हो जाओगे, नब्बे परसेंट तक इजी हो जाता है। जो कंफ्यूजन देते हैं शब्द उनको डिफरेंट से डिफरेंट कलर से लिख सकते हैं। फॉर एग्जांपल इसको हरे से लिखा है, उसको रेड से लिख लिया, जब दोनों को लिख के उनके डिफरेंस देख लिया भी ये मेडिसिन है, जिंजर मेडिसिन है, जो मेडिकल है वो उनकी भी सी उठानी थी ना, तो वो मेडिकल मेडिकल है ना, मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया था ना, वो तीन शब्द थे, वो चंद्री मेडिसिन ऐसे याद किया था, तो इनको दो बार अलग अलग से लिख लेंगे। चंद्रा मेडिकल काउंसिल है और जिंजर मेरी मेडिसिन है, ऐसे मेल फीमेल के साथ आपका माइंड डिफ्रेंशिएट कर सकता है। तो मिलते हैं दोबारा, रिलेटेड जो वीडियो है नीचे लिंक दिए गए होंगे। Learn to actualize, doctor Tirath Singh, thank you.